अश्मिता और अन्विका की कहानी पार्ट वन गर आया नया दोस्त बीटा उठो सुबह हो गई है गुड मॉर्णिंग मम्मी गुड मॉर्णिंग बेटा आज आप लगों के लिए एक सप्प्राइज है अरे मम्मी कैसा सप्प्राइज के लिए मैं और तुम्हारे पापा एक नया दोस्त लाएंगे ये पर मम्मी नया दोस्त कब लाएंगे हाँ मम्मी आडे बताईए तो वो नया दोस्त कौन है अरी वो तो आप लेगों के बादे में पता चलेगा पापा उठ जाए उठ त्यार हो जाए फिर हम सब लोग तुम्हारे नया दोस्त लेने चलेंगे ये मम्मी मम्मी हम दुन्यों पापा को जगा दे जाके ठीक है बेटा जगा दो जाके पापा पापा उठिये हाँ पापा उठो गुड मॉर्निंग बच्चो पापा पापा आज हम लोग नए दोस्त लेने जाएंगे हाँ बेटा पापा पापा आप जल्दी से त्यार हो जाएं फिर हम लोग नए दोस्त को लेने चलते हैं ठीक है बच्चो बच्चो मैं आ गया हाँ पापा खाना खालो फिर हम लोग तुम्हारे नए दोस्त को लेने चलेंगे ठीक है मम्मी खाना बहुत ही अच्छा बना था देने वाद अभी मैं भरतन धोलू और थोड़ा भर के काम कर लेते हैं फिर चलते हैं ठीक है मम्मी जाए सब्सक्राइपक लेटी हो उसके बाएट बच्छों के साथ जाओंगी, ये तो हो गया चलो बच्छो नया दोस्त लेने चलते हैं हाँ बच्छो चलो सारा काम हो गया अरे मम्मी ये लो हम लोग कहां पर आगये, यहां पर हमारा नया दोस्त है हाँ बच्चो यही पे कहाँ पे है पापा चलो बच्चा आगे चलो ये है तुम्हारा नया दोस्त अरे मम्मी ये तो बहुत प्यारा है हाँ पर ये तो बहुत गंधा है हाँ बेटा कल जब हम टिंकु के हाँ से लोट रहे ते तब हमने इसको देखा था और हमने सोचा हो कि तुम लोगों के लिए यह क्यों ना ले जाया जाया हाँ बच्चू हम अभी इसको सौफ कर लेंगे ये चलो इसको गाड़ी में लेके चले चलो अभी से नहलाते हैं तो अब नहलाते हैं ममी पर हम इसको रखेंगे कहां अरे हाँ यह तुम आने सोचा ही नहीं चलो तुम आरे पापा से पैसे लेते हैं सुनिए जी हमें उन लोगों की दोस्तों की दोस्त के लिए नया घर भी तो लेना होगा अच्छा अच्छा ठीक है मैं तुम्हें पैसे दे रहा हूं तुम मिलगा है जी चलो चले मैडम आपका हमारी शॉप में स्वागत है आपको क्या चाहिए जी हमें डॉग होस्त चाहिए अच्छा यह तो बहुत बढ़ी बात है यह देखिए यह कैसा है मम्मी यह तो बहुत अच्छा है आप यही दे दीजे जी 500 रुपीज ओके ठीक है यह ल अपनिवार्ट